WhatsApp university और टिड्डा झुंड पार्टी में क्या समानता है? व्हाट्सएप में ग्रुप बनता है और मैसेज फॉरवर्ड किए जाते हैं। उसी तरह टिड्डे भी ग्रुप की जगह झुंड बनाकर रहते हैं और जब किसी खेत वगैरह को खाकर ख़त्म कर देते हैं तो मैसेज जाता है कि आगे बढ़ो, यहाँ पर अब खाना ख़त्म है। और जिस तरफ हवा का रुख होता है उस तरफ टिड्डे फिर से उड़ना शुरू कर देते हैं। Whats app UNIVERSITY की खबरें बहुत ही टेस्टी होती हैं। उसी तरह टिड्डे भी खाने में बहुत लजीज और स्वादिष्ट होते हैं। कई होटलों में मछली से महंगे बिक रहे होते हैं। Whats app UNIVERSITY में चटपटी खबरें और मैसेज का दौर रुकता नहीं है। उसी तरह जब तक हवा चलती रहती है, टिड्डे एक जगह से दूसरी जगह उड़ते रहते हैं। टिड्डे झुंड बनाकर खेतों पर धावा बोल देते हैं और करोड़ों की फसल को नष्ट कर देते हैं। उसी तरह Whats app UNIVERSITY के मेंबर्स व्हाट्सएप ग्रुप में करोड़ों का वक्त बर्बाद कर देते हैं। परंतु कई लोग Whats app UNIVERSITY में करोड़ों का फ़ायदा उठाते हैं। सांप्रदायिक दंगे फैलाकर, एक धर्म के लोगों को दूसरे धर्म के लोगों से लड़ाकर पॉलिटिकल पार्टी को फ़ायदा पहुंचाते हैं। और ऐसे कामों में Whats app UNIVERSITY की इम्पोर्टेंस और डिमांड बढ़ जाती है। टिड्डे भी खाने में इतने लजीज होते हैं कि अच्छे दामों पर बेच कर लोग इनको, इनसे करोड़ों कमाते हैं। और कई होटलों में यह एक स्पेशल एग्जॉटिक डिश के तौर पर बिकते हैं, इसलिए होटलों में इनकी डिमांड और इम्पोर्टेंस बढ़ जाती है। किन देशों में टिड्डों को बेचा जाता है और टिड्डे बेचकर कैसे लोग कमाते हैं, यह देखने के लिए पार्ट टू अवश्य देखें। दोस्तों, आपको ये कैसा लगा कमेंट करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें प्लस बेल आइकन को दबाएं।